सभी विद्यार्थियों को नमस्ते। विद्यार्थियों, आपका Jahnavi Education Hub में स्वागत है। आज हम NIOS कक्षा दस का जो हिंदी विषय है उसका चैप्टर नंबर पंद्रह अंधेरी नगरी, जिसके लेखक भारतेंदु हरिश्चंद्र है, इस पर हम चर्चा करेंगे। तो इसके क्वेश्चन आंसर को देखने से पहले आप अपने पाठ्य पुस्तक से इस पाठ को अच्छे से पढ़ लें, या फिर इसी चैनल पर मैंने जो हिंदी की प्लेलिस्ट है, जो NIOS कक्षा दस के हिंदी के नाम से है, वहाँ मैंने इस पाठ को विस्तार से पढ़ा रखा है, तो आप वहाँ पर भी इसका वीडियो देख सकते हो। तो हम इसके प्रश्नोत्तर पर चर्चा करते हैं। प्रश्न संख्या एक है, आपने ये नाटक अच्छी तरह पढ़ लिया होगा, इस नाटक में आपको कौन सा पात्र सबसे अच्छा लगा और क्यों? तो इस नाटक के अंदर हम जब नाटक को पढ़ते हैं तो उसमें हम देखते हैं कि गोवर्धन दास है, नारायण दास है और महंत है और राजा है और मंत्री है, ठीक है। तो उनमें सबसे अच्छा पात्र कौन सा होता है जो कि हमें कुछ शिक्षा देता है और साथ में ही वो विवेकशील प्राणी है, ठीक है। तो वो कौन सा पात्र है? तो ये अगर आपने अच्छे से पाठ पढ़ा होगा तो आपको भी पता होगा। तो इसके आंसर हम देखते हैं कि प्रस्तुत नाटक में हमें गुरु यानी महंत का चरित्र सबसे उत्तम लगता है, क्योंकि उसका चरित्र विवेकशीलता के प्रतीक है। वे हमें स्पष्ट संदेश देते हैं कि जहां व्यक्ति और वस्तुओं के गुणों का महत्व न हो तथा प्रत्येक घटना, वस्तु या चरित्र के मूल्यांकन के लिए समान पैमाना अपनाया जाता हो, ऐसी शासन व्यवस्था में रहना विपत्ति का कारण बन सकता है। यानी कि यहाँ पर यह बताया गया कि जहाँ पर ऐसी शासन व्यवस्था जहाँ पर सारी व्यक्ति, सभी व्यक्तियों या वस्तुओं के गुणों का कोई महत्व नहीं है, सभी को एक ही पैमाने से मापा जाता है, एक ही घटना से उनको तोला जाता है, ठीक है, तो ऐसी शासन व्यवस्था में रहना विपत्ति का कारण बन सकता है। क्योंकि जब ने हम जब हमने इस पाठ को पढ़ा था तो हमने देखा था कि वहाँ पर सभी वस्तु टके सेर थी, तो इसका मतलब चाहे वो सोना हो या मिट्टी हो, ठीक है, सभी वस्तुओं का एक जैसा मूल्य है, इसका मतलब वहाँ पर गुणों की कोई कदर नहीं है। तो ऐसी शासन व्यवस्था में रहना विपत्ति का कारण हो सकता है। प्रश्न संख्या दो है, भारतेंदु ने इस नाटक के माध्यम से अपने समय की शासन व्यवस्था पर करारा व्यंग्य किया है, स्पष्ट कीजिए। तो उत्तर है, भारतेंदु हरिश्चंद्र जी ने नाटक के माध्यम से अंग्रेजी शासन के कारण भारत की दुर्दशा का चित्रण किया है। भारतेंदु जी का मत है कि अंग्रेजों ने अपनी नीतियों से भारत को अंधेरी नगरी बना दिया, न तो यहाँ पर किसी नियम का पालन किया जाता है, न ही कोई न्याय व्यवस्था है। देश की जनता अंग्रेजी शासन व्यवस्था के कुचक्र में फंसी हुई है, अतः इसी वातावरण के संकेत नाटक के प्रत्येक दृश्य में निहित है। बाजार के दृश्य में घासीराम चने वाला, हलवाई, चूरण वाला, बनिया, यह सब अपने संवादों के माध्यम से स्थितियों पर व्यंग्य करते हैं। वास्तविकता यह है कि सब आवाज़ लगा लगाकर अपने सामान को बेचते हैं, लेकिन बीच बीच में उन सब पर व्यंग्य कसते हैं जो निकम्मी से अंग्रेजी ये अंग्रेज शासन व्यवस्था के अंग है। तो देखो यहाँ पर उस समय जब ये नाटक लिखा गया था, जब भारतेंदु हरिश्चंद्र ने नाटक लिखा, उस समय अंग्रेजों का शासन था, तो अंग्रेजी शासन व्यवस्था बड़ी निकम्मी थी, ठीक है, और उसी की व्यवस्था की वजह से हमारा देश क्या हो गया, गुलाम हो गया। और वहाँ के जब राजा महाराजा थे जो अंग्रेजों के अधीन थे, वो भी इसी तरह से रहते थे, ठीक है, उनको अपनी जनता की कोई परवाह नहीं थी, जिसकी वजह से भी हमारा राज्य क्या हो गया, हमारा देश जो अंग्रेजों का अधीन हुआ। तो इसी चीज़ों के ऊपर यहाँ पर इस नाटक में व्यंग्य किया गया है। प्रश्न संख्या तीन, मूल्यवान मूल्यवान वस्तुएं सस्ती होने पर भी महंत ने अंधेरी नगरी में रहने से के लिए मना क्यों किया? क्यों मूल्यवान वस्तु सस्ती थी उस नगरी में, लेकिन फिर भी महंत ने, जो गुरु है, उसने उस अंधेरी नगरी में रहने से मना कर दिया, क्योंकि तो उत्तर है, मूल्यवान वस्तुएं सस्ती होने पर भी गुरु अंधेरी नगरी में निवास करने से मना कर देते हैं, क्योंकि वह जानते हैं कि जहाँ व्यक्ति और वस्तु के गुणों की कद्र ना की जाए तथा प्रत्येक वस्तु या चरित्र के मूल्यांकन के लिए एक ही पैमाना अपनाया जाता है, ऐसी शासन व्यवस्था में निवास करना विपत्ति का कारण बन सकता है। तो इसी वजह से उसने उस अंधेरी नगरी में रहने से मना किया था। प्रश्न संख्या चार, अंधेरी नगरी नाटक में फेरी वालों की बातों से किस प्रकार का वातावरण अभिव्यक्त हुआ है, उल्लेख कीजिए। तो अंधेरी नगरी नाटक में फेरी वालों की बातों से व्यंग्यता व्यंग्यतापूर्वक वातावरण अभिव्यक्त होता है। वास्तव में ये सभी आवाज़ लगा लगाकर अपना सामान बेचते हैं, लेकिन बीच बीच में व्यंग्य भी करते हैं जो निकम्मी शासन व्यवस्था को व्यस्त कर, व्यक्त करते हैं। जो क्या करते हैं, उस समय जो शासन व्यवस्था थी जो बहुत ही निकम्मी थी, उसको ये व्यक्त करते हैं, जहाँ पर किसी प्रकार की कोई शासन व्यवस्था नहीं है, यानी कोई नियम नहीं है, कोई कायदे नहीं है, जिसकी वजह से जो है निर्दोष है वो तो फंसता है और जो चालाक है वो कोई ना कोई बहाना बनाकर अपने आप को बचा लेते हैं। प्रश्न संख्या पाँच है, अंधेरी नगरी नाटक को लिखने के पीछे भारतेंदु युग का उद्देश्य क्या था, स्पष्ट कीजिए। तो जो भारतेंदु युग है, यानी जो भारतेंदु हरिश्चंद्र है, उनका क्या उद्देश्य था, तो ये हमें बताना है। इसका प्रमुख उद्देश्य व्यंग्य के माध्यम से अन्यायी अंग्रेजी शासन व्यवस्था की विसंगतियों, कमियों को हमारे समक्ष प्रस्तुत किया गया है। तो इसके माध्यम से क्या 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 किया गया है कि इसका प्रमुख उद्देश्य ये है कि व्यंग्य के माध्यम से उस समय जो अंग्रेजी शासन व्यवस्था थी उसको हमारे समक्ष प्रस्तुत किया गया है। इस नाटक में राजा अन्यायी शासन व्यवस्था का प्रतीक माना गया है। भारतेंदु जी का प्रमुख उद्देश्य केवल इतना नहीं है कि वह किसी अन्यायी राजा की कल्पना करके उस पर प्रहार करे। उस समय भारत अंग्रेजों का गुलाम था। अंग्रेज शासन व्यवस्था की आलोचना प्रत्यक्ष रूप से नहीं की जा सकती थी। उस समय के रचनाकारों ने अनेक प्रकार की ऐतिहासिक, काल्पनिक कथाओं एवं कहावतों को प्रतीकात्मक उपयोग करके व्यंग्यात्मक रूप से तत्कालीन अंग्रेजी शासन व्यवस्था की आलोचना की थी। अतः लेखक ने इस नाटक के माध्यम से तत्कालीन शासन व्यवस्था की व्यंग्यात्मक रूप में आलोचना की है। देखो, उस समय की स्थिति क्या थी कि सीधे सीधे कोई अंग्रेजों का जो है आलोचना नहीं कर सकता था, उनकी कोई बुराई नहीं कर सकता था। अगर कोई अंग्रेजों की सीधे सीधे आलोचना करता था तो वो अंग्रेज उसको फांसी से चढ़ा सकते थे या फिर उसको किसी कोई जो यातनाएं दे सकते थे। इसीलिए उस समय के जो लेखक है, कवि है, उन्होंने अपने लेखक के लेखन के माध्यम से, अपनी कविताओं के माध्यम से, है ना, कुछ कहानी बनाई, कहानी लिखी, कुछ नाटक लिखे, उस तरीके से उन्होंने अंग्रेजों की शासन व्यवस्था पर करारा व्यंग्य किया ताकि जनता तक जो है उनकी बातें पहुंच पाए और जनता जागरूक हो पाए। प्रश्न संख्या छः, व्यंग्य की शैली शासन व्यवस्था की आलोचना के लिए सर्वाधिक उपयुक्त शैली है। इस कथन पर अपने विचार 40-50 शब्दों में लिखिए। तो इस क्वेश्चन का आंसर हमें इस तरह से देना है कि जो व्यंग्य है, इस पूरे नाटक के अंदर व्यंग्य किया गया है, तो ये व्यंग्य की शैली है वो उस समय की शासन व्यवस्था की आलोचना की गई है, यानी कि बुराई की गई है। और ये व्यंग्य की शैली बहुत ही आ, सही शैली होती है। इस पर हमें 40-50 शब्दों में इस नाटक के आधार पर हमें लिखना है। तो उत्तर है, व्यंग्य की शैली शासन व्यवस्था की आलोचना के लिए सर्वाधिक उपयुक्त शैली है। इसका कारण यह है कि व्यंग्य के माध्यम से नाटककार ने अन्याय, शासन व्यवस्था की कमियों को हमारे समक्ष स्पष्ट रूप से रखा है, क्योंकि उस समय भारत अंग्रेजों का गुलाम था, इसलिए अंग्रेज शासन व्यवस्था की आलोचना प्रत्यक्ष रूप से नहीं की जा सकती थी, यानी कि सीधे सीधे कोई अंग्रेजों की आलोचना नहीं कर सकता था। अतः रचनाकार अनेक प्रकार के ऐतिहासिक, काल्पनिक कथाओं एवं कहावतों का प्रतीकात्मक उपयोग करके व्यंग्य रूप में तत्कालीन शासन व्यवस्था की आलोचना किया करते थे। तो इस प्रकार हम देखते हैं कि व्यंग्य की जो शैली होती है वो उस समय की आलोचना करने के लिए सर्वाधिक उपयुक्त शैली थी, क्योंकि जो अंग्रेजों का मैंने बताया कि सीधे सीधे रूप से वो आलोचना नहीं कर सकते थे, ठीक है। तो उन्होंने व्यंग्य का माध्यम से, व्यंग्य के माध्यम से नाटक रचे, कोई कविताएं रची, कुछ कहानियाँ लिखी, है ना, उसी के आधार पर उन्होंने जो अंग्रेजी शासन व्यवस्था के ऊपर व्यंग्य किया। प्रश्न संख्या सात, अंधेरी नगरी की भाषा शैली पर एक टिप्पणी लिखी कि अंग्रेजी अंधेरी नगरी जो है उसकी भाषा शैली कैसी है। तो उत्तर है, अंधेरी नगरी नाटक की भाषा शैली में ब्रज भाषा का असर प्रत्यक्ष रूप से दृष्टिगत होता है। प्रत्यक्ष यानी सामने सामने हमें जब हम नाटक को पढ़ते हैं तो हमें कई शब्द ब्रज भाषा के हमें दिखाई देते हैं। इस नाटक की भाषा एक विशेष प्रकार के वातावरण को हमारे समक्ष सजीव कर देती है। इसमें हिंदी के तत्सम, तद्भव, देशज शब्दों के साथ साथ आगत शब्दों के फारसी, अंग्रेजी शब्दों का भी समय अनुकूल उपयोग किया गया है। भारतेंदु जी ने नाटक में इस बात का पूरा ध्यान रखा है कि जैसा पात्र है उसी के स्वभाव तथा आचरण के अनुकूल उसकी भाषा हो। नाटक में भाषा पात्रों के नाटकीयता को पूर्ण रूप से अभिव्यक्त करने में सक्षम है। भाषा की यह विशेषता किसी भी प्रभावशाली रचना के लिए आवश्यक है। इसकी आवश्यकता अन्य विधाओं में भी होती है, परंतु इनकी अपेक्षा नाटक में अधिक होती है। प्रश्न संख्या आठ, प्रश्न संख्या आठ है, लोभ पाप का मूल है, लोभ मिटावत मान, लोभ कभी नहीं कीजिए या में नरक निदान।
महंत का यह कथन जितना अंधेरी नगरी नाटक के संदर्भ में प्रासंगिक है, क्या उतना ही हमारे जीवन में भी है? पक्ष या विपक्ष में तर्क सहित लिखिए। तो इसका आंसर क्या है वो हम देखते हैं कि प्रस्तुत कथन अंधेरी नगरी नाटक के संदर्भ के साथ साथ वर्तमान परिस्थितियों में भी प्रासंगिक है, यानी वर्तमान में भी हमें इस तरह की परिस्थितियाँ देखने को मिलती है। नाटक में गोवर्धन दास एक ऐसा पात्र है जो लालच के वशीभूत हो जाता है, यानी गोवर्धन दास ऐसा पात्र है जो कि क्या होता है, लालच के काबू में आ जाता है, लालच के वश में हो जाता है। इस कारण राजा के द्वारा उसे मृत्युदंड की सजा दी जाती है। वर्तमान में भी यदि हम लोभ के वशीभूत हो जाते हैं तो हमें विभिन्न मुसीबतों का सामना करना पड़ता है। जिस प्रकार मानव ने अपने लोभ के लिए प्राकृतिक संसाधनों का अत्यधिक दोहन करना प्रारंभ कर दिया है, जिससे वे अनेक प्राकृतिक आपदाओं जैसे बाढ़, भूकंप, सूखा आदि से गुजर रहा है। स्पष्ट है कि लोभ सदैव हानि का कारण होता है। अगर आपके हाथ में देश की शासन व्यवस्था सौंप दी जाए तो आपकी प्राथमिकताएं क्या होगी? चालीस पचास शब्दों में लिखो। तो उत्तर है, हमें शासन व्यवस्था को संभालने का अवसर मिलने पर एक भय मुक्त, भ्रष्टाचार मुक्त, एक प्रगतिशील शासन व्यवस्था देने की कोशिश करेंगे, जिसमें सबके साथ समानता का व्यवहार हो, जैसा एक लोकतांत्रिक गणराज्य शासन व्यवस्था में होना चाहिए। लेकिन आज के समय में एक अच्छी शासन व्यवस्था देखने को नहीं मिलती है। प्रश्न संख्या दस है, अंधेरी नगरी नाटक में पाचन वाला अपना चूर्ण बेचते हुए किन किन लोगों पर व्यंग्य करता है, उन लोगों पर देगे का असली लक्ष्य क्या है? तो उन लोगों पर व्यंग्य का असली लक्ष्य क्या है, इसको हम देखेंगे कि अंधेरी नगरी नाटक में पाचन वाला अपना चूर्ण बेचते हुए शासन व्यवस्था को चलाने वाले लोगों पर व्यंग्य करता है और कहता है कि जो लोग दोगुनी रिश्वत भी खाएंगे और तो वह भी पच जाएगा। इसके अतिरिक्त महाजन लोग जो लोगों का लोगों का आर्थिक शोषण करते हैं, उनका हाजमा भी मेरा चूर्ण खाकर सही हो जाएगा। चूरन वाला संपादकों पर भी व्यंग्य करता है, जिनको कोई बात हजम नहीं होती। चूरन वाला अधिकारी पुलिस वालों पर भी व्यंग्य कसता है, जो कानून का पालन ठीक प्रकार से नहीं करते। तो विद्यार्थियों, ये थे हमारे आज के क्वेश्चन, जो इस पार्ट में मैंने सारे महत्वपूर्ण क्वेश्चन लिए हैं। क्वेश्चन कहीं से भी आए, आपको घबराना नहीं है, घुमा फिरा के प्रश्न को आपको समझना है, उत्तर यही इसमें बनते हैं। तो उम्मीद है कि आपको ये वीडियो पसंद आएगा। पसंद आए इसको लाइक करें, शेयर करें और अपने जो अन्य साथी हैं जो NIOS से दसवीं की एग्जाम दे रहे हैं उनको भी आप शेयर करें, ताकि हम नए से नए अधिक से अधिक वीडियो आपके लिए लाते रहे और हमें भी मोटिवेशन मिलता रहे। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।